हम लेंगे एक Net Roaster, और अगर किसी को ये परचेज़ करना है तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ जाके इसको परचेज़ कर सकते हैं। फ्लेम सिम पर रखेंगे and please subscribe and press the bell icon. फिर हम इस पर अमरूद रख के इसको चारों तरफ से घुमा घुमा के धीरे धीरे करके सेकेंगे, और हाथ ना जल जाए इसलिए मैंने इस फॉक का यूज़ किया है, ताकि इस फॉक को हम इसमें लगा के और इसको आराम से टर्न कर सकें चारों तरफ, ताकि ये अच्छे से रोस्ट हो जाए। बस ये ऐसे करते करते पूरा चारों तरफ से इसकी स्किन जो है पूरी ब्लैक हो जाएगी। देखिए ऐसे करके आराम आराम से इसको घुमाते रहें और इसको, और फिर इसके बाद इसको हल्का बहुत ठंडा होके, जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए फिर इसको ऐसे करके इसका ऊपर से छिलक उतार दें। और ये मैंने फॉग इसलिए रखा हुआ है क्योंकि मैं इस फॉग से पकड़ूंगा इसको। ये देखिए, आपको लगे ज़्यादा गर्म है तो थोड़ी देर के लिए और छोड़ दें। फिर ये ऐसे फॉग से लगा के इसका स्किन फटाफट फटाफट से इसकी स्किन उतार लें और फिर इसको थोड़ी देर और ठंडा होने दें। बल्कि इसको हल्का हल्का निमाया गरम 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 ही खाएं तो ज़्यादा अच्छा है। ये खांसी के लिए बहुत पुरानी खांसी भी एकदम से ठीक कर देता है। फिर इसको बॉल में लेके उसमें पानी रख के पानी से इसको साफ़ कर लें अच्छे से, इसका जो काला काला इसकी स्किन है वो सब उतार लें। और फिर इसके बाद इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लें और इस हाँ ऐसे करके सात आठ पीस कर लें एक अमरूद के। इसमें हल्का सा काला नमक और हल्की सी एक चुटकी काली मिर्च पिसी हुई डाल लें। मैंने इसमें आधा नींबू भी डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, और अगर किसी का गला ख़राब है और खांसी में दे रहे हैं तो उसको नींबू का यूज़ ना करें। मेरे छोटे लड़के को खांसी है, मैंने उसके लिए बनाया था ये, लेकिन वो इतने पीस खा नहीं पाएगा, तो ये तीन चार पीस पे मैं अपने लिए नींबू डाल रहा हूँ क्योंकि मेरा गला बिल्कुल ठीक है, इसलिए उधर के चार पीस उसके लिए हैं और इधर के चार मेरे लिए। लो, हो गया तैयार भुना हुआ अमरूद। Thanks for watching.